गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस, सुप्रभात बच्चों। आज हम लोग देखेंगे रीड फॉर फन। ये आई लव कलर्स के बाद नेक्स्ट पेज हमारा आता है पेज नंबर फोर्टीन। तो उसमें एक छोटी सी स्टोरी दी गई है, इसको पढ़ने के लिए और आनंद लेने के लिए इसमें कलर्स नेम के बारे में भी थोड़ा सा बताया गया है। तो आज हम बच्चों इसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम इसको रीडिंग करेंगे। रीडिंग करने के बाद हम इसको, इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग भी बताएँगे। और बच्चों कॉपी निकालो, कॉपी पेन लेके बैठना, लेके इस वीडियो को देखना और इसमें जो हम डिफ़िकल्ट वर्ड बता रहे हैं, उसकी मीनिंग बता रहे हैं, उसको आप अपने कॉपी में नोट करते चलो। और इसके बाद इसको आपको लर्न करना है, यानी याद करना है। याद करने के बाद आपको बुक फिर से रीडिंग करनी है और वीडियो देखने के बाद उसको वीडियो, वीडियो देख देख करके इसको प्रैक्टिस करनी है। तो हम पढ़ते हैं इसको। सबसे पहले हमारे साथ इसको रीडिंग करनी है बच्चों। Read for fun. Read mean क्या होता है? पढ़ना। फॉर मीन के लिए, फन मीन आनंद। ए मीन एक, वाइट मीन सफ़ेद, हैन मीन मुर्गी, हैट टू, टू मीन दो, चिक मीन चूजे, वन मीन एक, येलो मीन पीला, चिक मीन चूजे, and one red, red chick. Red mean क्या होता है बच्चों? लाल। The red chick loved, loved mean पसंद थी, रेड थिंग्स, थिंग्स मीन वस्तुएँ, the yellow chick loved yellow things. Next line, one day the red chick saw a chilli. Chilli mean क्या होता है? मिर्चा, मिर्ची। It was red. Chilli mean इसको लिख लेना, चिली मीन मिर्ची। It was red. He ate, ate mean खाया, it up. It was very hot. Hot mean गरम। वैसे तो हॉट मीन क्या होता है बच्चों? गरम होता है, लेकिन मिर्ची खाने के बाद कैसा आपको फील होता है? तीखा होता है और खाने के बाद मुंह में जलन होने लगती है, इसीलिए ये हॉट इसके लिए वर्ड आया है, तीखा कह सकते हो। It was very hot. He cried it hot. Cried mean चिल्लाया, इज मीन है, इट मीन यह, हॉट मीन गर्म या तीखा। The yellow chick ran, ran mean दौड़ा। ही गॉट, ही मीन वह, गॉट मीन पाया। येलो लड्डू, लड्डू मीन लड्डू होता है बच्चों। For the red chick, the red chick ate the laddu, ate mean खाया। ही वाज, वाज मीन था, ही मीन वह, हैप्पी मीन प्रसन्न, खुश, नाउ मीन अब। अब हम इसकी, इसका हिंदी अनुवाद बताएंगे। इस स्टोरी का। A white hen and two chicks, एक सफ़ेद मुर्गी के दो बच्चे थे। A white hen had two chicks, एक सफ़ेद मुर्गी के दो बच्चे थे। वन येलो चिक, एक पीला चूजा था। चिक मीन चूजा हमने बताया होगा, चिक मीन चूजा होता है, मुर्गी के बच्चे को चूजा कहते हैं। यहाँ पे ये चित्र में हम देखते हैं कि ये चित्र मुर्गी का बना हुआ है और इसके दो चूजे हैं, एक लाल है और एक येलो है, यानी पीला है। तो उसी के बारे में ये एक छोटी सी कहानी है। A white hen had two chicks, एक सफ़ेद मुर्गी के दो बच्चे थे, दो चूजे थे। वन येलो चिक, एक चूजा पीला था, एंड वन रेड चिक, और एक चूजा लाल था। The red chick loved red things, लाल चूजे को लाल चीजें पसंद थी। The yellow chick loved yellow things, पीले चूजे को पीली चीजें पसंद थी। वन डे, एक दिन, the red chick saw a chilli, लाल चूजे ने एक मिर्ची देखा, साबीन देखा, ए मीन एक, एक मिर्ची देखा। It was red, ये लाल थी। ही एट इट अप, वो इसे खा लिया, क्योंकि उसको लाल चीज़ें बहुत पसंद थी। जो रेड चिक था उसको लाल चीज़ें पसंद हैं। इट वॉज वेरी हॉट, ये बहुत गर्म है, तीखा है। ही क्राइड, वह चिल्लाया। इट इज हॉट, ये बहुत तीखा है, बहुत गर्म है, मतलब उसको खाने से उसको जलन होने लगी। The, the, the yellow chick ran, जो पीला चूजा है वो दौड़ा, भागा वहाँ से। He got a yellow laddu for the red chick, वह जो है ही गॉट, उसने पाया, ए येलो लड्डू, एक पीला लड्डू, फॉर द रेड चिक, लाल चूजे के लिए, यानी वह पीला लड्डू लाल चूजे के लिए लाया। The red chick ate the laddu, लाल चूजे ने लड्डू को खाया। ही वाज हैप्पी नाउ, अब वह खुश है, अब वह प्रसन्न है। तो बच्चों इस वीडियो को कई बार देखने के बाद देखना और देखने के बाद इसको रीडिंग करने की प्रैक्टिस करना और साथ में इसका अर्थ भी पढ़ने की कोशिश करना। धन्यवाद।